हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूँ। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UP NHM CHO भर्ती 2024। दोस्तों, UP NHM की तरफ से सीएचओ ऑफिसर की भर्ती आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, 2024 की सबसे बड़ी भर्ती आ चुकी है। 5582 पदों पर सीएचओ की भर्ती आ चुकी है। इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। मैंने आपको पहले बताया था कि रियल नोटिफिकेशन है या फेक नोटिफिकेशन है, इसकी स्पेशल वीडियो मैं आपको लेकर आऊँगा। तो देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि यह बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पे देखोगे तो national health mission government of Uttar Pradesh ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। इसमें दोस्तों 29 जनवरी से आपकी ऑनलाइन शुरू हो जाएगी और 29 जनवरी को दोस्तों सुबह 11 बजे आप लोगों का ऑनलाइन शुरू होगा। साथ ही 29 जनवरी को आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। बाकी आप लोग जो है 7 फरवरी 2024 तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, मेरिट वाली भर्ती आ चुकी है। बहुत ही जल्द जीएनएम की भी भर्ती आने वाली है, जिसमें CCHN के लिए आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। इसमें जीएनएम जो है फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। बाकी आज हम आपको इस वीडियो में इस शॉर्ट नोटिफिकेशन की जानकारी देंगे, जिसमें कब से आप लोग फॉर्म भरोगे, लास्ट डेट क्या है, किस वेबसाइट पर फुल नोटिफिकेशन आएगा, क्वालिफिकेशन क्या होगी, सैलरी कितनी मिलेगी, एज क्राइटेरिया क्या है, टोटल कितनी वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज वैकेंसी की जानकारी देंगे। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले शॉर्ट नोटिफिकेशन पर। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो बिल्कुल ऑफिशियल शॉर्ट नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है और यह दोस्तों बिल्कुल रियल नोटिफिकेशन है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देखिए, national health mission government of Uttar Pradesh direct recruitment of contractual position of a community health officer CHO integrated course through document verification process DVP under national health mission Uttar Pradesh. यानी कि डीवीपी के थ्रू आप लोगों का सिलेक्शन होगा। डीवीपी मीन्स क्या होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस। तो आप लोग जैसे फॉर्म भरोगे, फॉर्म भरने के बाद दोस्तों मेरिट लिस्ट आएगा और मेरिट लिस्ट आने के बाद जो है आपका डीवी होगा और फिर डीवीपी कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आप लोगों को डायरेक्ट जो है CHO officer, CHO officer position पर आपको ज्वाइनिंग यहाँ पे दे दी जाएगी। तो इसका फुल नोटिफिकेशन भी आएगा, जिसमें आप लोग देख पाएंगे कि ये आपके डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसी है। तो फुल नोटिफिकेशन में डिस्ट्रिक्ट वाइज भी वैकेंसी जानकारी रहेगी, तो आप लोग थोड़ा वेट करिए। 28 या 29 जनवरी को आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा। बाकी बिल्कुल ऑफिशियल रियल नोटिफिकेशन है।
जी हाँ, रियल नोटिफिकेशन है या यह शॉर्ट नोटिफिकेशन है, क्योंकि यहाँ पे देखिए डेट मेंशन है 25 जनवरी 2024 और इसका देखिए रेफरेंस नंबर है। इसलिए दोस्तों बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, कोई फेक नोटिफिकेशन नहीं है। और यह 2024 का पहला नोटिफिकेशन UP N, UP NHM ने दोस्तों जारी कर दिया है। जैसा कि आप लोग देखिए रेफरेंस नंबर है 8290 और यहाँ पे बताया गया है कि पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर संविदा पर यह भर्ती आ चुकी है, जिसमें आप लोग देखोगे तो कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी की जानकारी दी गई है। आप लोग यहाँ पे देखिए वर्टिकल रिजर्वेशन की जानकारी है, इसके, इसके साथ ही हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की जानकारी है। वर्टिकल रिजर्वेशन में यूआर कैटेगरी में दोस्तों 2233 वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस में दोस्तों पाँच सौ अट्ठावन वैकेंसी है एंड ओबीसी में 1508 वैकेंसी है, एससी में दोस्तों ग्यारह सौ बहत्तर वैकेंसी है और एसटी में जो है 111 वैकेंसी है। टोटल जो है पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर UP NHM CHO की भर्ती डीवीपी वाली यानी कि मेरिट वाली आ चुकी है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में महिलाओं के लिए 1116 वैकेंसी है और पीडब्ल्यूडी के लिए 223 वैकेंसी है, ई एक्स सर्विसमैन के लिए दो सौ उन्यासी वैकेंसी है और डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर के लिए 111 वैकेंसी है। तो ये आप लोग देखोगे तो इसमें जो है डीवीपी के थ्रू आप लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन होगा। और यह दोस्तों सब health centres as health and wellness centres में आप लोगों की दोस्तों संविदा पर नियुक्ति होगी। और इसके बाद आप लोग यहाँ पे नीचे आओगे तो क्वालिफिकेशन की जानकारी दी गई है। 2020 के पहले जिन्होंने यहाँ पे क्वालिफिकेशन रख-, ले रखा है, यानी कि 2020 से पहले अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप लोग फॉर्म नहीं भर पाओगे। 2020 के बाद ही वाले यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। और इसके साथ ही अब की बार जो फाइनल ईयर्स हैं, जिनका, अ, अगर आपने बीएससी नर्सिंग आपका फाइनल ईयर है और रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है, इसके साथ ही, अ, post basic BSc nursing final year का रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है और आपके पास CCHN है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। और एकेडमिक ईयर 2020 का ही होना चाहिए, इसके पहले का है तो आप लोग फॉर्म नहीं भर पाओगे। याद रखिएगा 2019 वाले, 2018 वाले ये सब नहीं भर पाएंगे। तो 2020 से पहले वाले नहीं भर पाएंगे। 2020 के बाद अगर आपके पास CCHN है और आपने बीएससी नर्सिंग किया है या आपने post basic BSc post basic BSc nursing किया है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। जीएनएम की भर्ती नहीं है। जब CCHN की भर्ती आएगी जिसका एग्जाम होता है, CCHN भर्ती आएगी, इसका एग्जाम होगा, इसमें GNM, BSc nursing, post basic BSc nursing तीनों बिल्कुल फ्रेशर यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। इसमें भी दोस्तों जीएनएम फॉर्म नहीं भर पाएंगे, लेकिन हाँ बीएससी नर्सिंग और post basic BSc nursing plus CCHN है और आप लोग बिल्कुल फ्रेशर हो तो आप लोग फॉर्म यहाँ पे भर पाएंगे। बाकी थोड़ा वेट करिए फुल नोटिफिकेशन, जैसे फुल नोटिफिकेशन आएगा मैं और भी अच्छे तरीके से आपको जानकारी दे दूंगा। बाकी एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है 21 से 40 वर्ष और सैलरी की बात करते हैं तो बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसके अलावा फिफ्टीन थाउजेंड आपकी परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव बोनस होगा, यानी कि पीबीआई बोनस आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा और बीस हज़ार बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगी। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है। और इसके बाद नीचे आओगे तो इम्पोर्टेंट डेट के बारे में जानकारी है। Online portal will be live for online application submission from dated 29 January 2024 सुबह 11 A M and seven twelve twenty twenty four, यानी कि सात फरवरी सेवन टू ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, यानी कि सात फरवरी 2024 रात को 12 बजे तक फॉर्म भर सकते हो। तो 29 जनवरी 29 जनवरी सुबह 11 बजे आपकी ऑनलाइन शुरू हो जाएगी और आप लोग 7 फरवरी 2024 रात को 12 बजे तक फॉर्म भर सकते हो। बाकी यहाँ पे देखिए mission director national health mission Uttar Pradesh और यहाँ पे देखिए W W W dot U P N R H M dot government dot in का वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर जाओगे तो आपको जाना है रिक्रूटमेंट करियर पेज पर, वहाँ पे आपको फुल नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो किस पेज पर आपकी फुल नोटिफिकेशन आएगी, कैसे फॉर्म को भरना है, कहाँ से आप लोग फॉर्म भर सकते हो, चलिए इसकी जानकारी देख लेते हैं। तो आपको लेके चलेंगे गूगल पर, वहाँ पे आपको सर्च करना है UP NHM. तो दोस्तों जैसे आप लोग गूगल पर सर्च करोगे इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा Uttar Pradesh national health mission. यहाँ पे सेकंड ऑप्शन शो कर रहा है कैरियर रिक्रूटमेंट पेज, बस आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे नई पेज ओपन हो जाएगी और दो सेकंड के अंदर आपके सामने रिक्रूटमेंट करियर पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और इसी पेज पर दोस्तों बहुत ही जल्द 29 जनवरी को एक नया ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे होगा सी एच ओ ऑफिसर और यहाँ पे होगा दोस्तों जो स्टार्टिंग डेट है यहाँ पे मेंशन रहेगा 29 जनवरी और लास्ट डेट यहाँ पे शो करेगा 7 फरवरी 2024। और यहाँ पे डिटेल में आपको फुल नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके आगे अप्लाई नाउ का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग फॉर्म भर सकते हो। तो जो रिक्रूटमेंट करियर का पेज है इसी पेज पर बहुत ही जल्द यानी कि 29 जनवरी को आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आएगा मैं वीडियो बना दूंगा। धन्यवाद।